वेलो गाईज, वेलकम तो इंग्लिस एजुकेशन, इस्टूडेंट्स आजम पढ़ने वाले हैं, एक लास्ट एंथ हिस्ट्री के फॉर्स्ट चेप्टर से वेरी शोट कुर्शन आंसर, चेप्टर का नाम है, दर राइज ओफ नेशनलिज्म इन यूरोप, और चेप्टर की स कर लिए हैं, तो चलिए स्टार्ट करती हैं, कोशन नमबर वन है, विच टाइप आफ गॉर्मेंट वाज फंक्शनिंग इन फ्रांस बिफोर दा रेवलुशन ओफ 1789, तो देखिए, यहां पर कोशन पूछा गया है, कौन से टाइप की गॉर्मेंट जो हैं फंक्शन कर रही थी, रेवलुशन से पहले, कौन से रेवलुशन से, 1879 की रेवलुशन से पहले, तो देखिए, यहां पर आपका अंसर है, तो मोनार्कियल टाइप ऑफ गॉर्मेंट वाज फंक्शनिंग इन फ्रांस बिफोर दा रेवलुशन ओफ 1789, तो देखिए, मोनार्कियल टाइप, यानि के राजा महराजाओं की जो सरकार थी वो फंक्शन कर रही थी उस समय पर. Why did France artist Frederick Soryu prepare a series of print based on Democratic and Socialist Republics in 1848? तो देखिए पूछा गया है कि France के जो कलाकार थे उन्होंने 1848 में लोकतांत्रिक और समाजवादी गण राज्यों पर आधारित प्रिंट की स्रंखला क्यों तैयार की थी? जो प्रिंट उन्होंने तैयार किये थे तो क्या कारण था उन्हें तैयार करने का? तो देखिए to depict his utopian vision where the people of the world are grouped as distinct nation, indefinite throw flags, identified throw flags and national custom offering homage to the statue of liberty. तो देखिए यहां पर वो अपना vision जो है सो करना चाहते थे, वो क्या सोच रहे थे कि जो लोग है ना वो एक गुरूप में आएं? अलग अलग नेशन के जो लोग है वो एक गुरूप में आएं और जो है उनकी identify हो जो उनका flag है, उनका costume है और वो जो है स्रधांजली अर्पिक करें इसको statue of liberty को. आगे देखें भैनवाज France declared as republic. तो देखें फ्रांस को republic यानिके स्वतंत्र कब गोजित कर दिया गया? और 21st September 1792, the newly elected assembly abolished the monarchy and declared France as republic. तो देखें, 21st September 1792 में एक assembly बनी नहीं और उसमें जो है जो मुनार्कियल फॉर्म थी, यानिके राजा महराजाओं का जो सासन था, उसे खतम कर दिया गया और फ्रांस को republic घोसित कर दिया गया? Who was Frederick Soryu? Frederick Soryu कौन थे? Frederick Soryu was a French artist, तो वो एक फ्रांसी सी कलाकार थे, who prepared a series of four prints, visualizing his dream of the world made up of democratic and social republic. तो देखिए जो Frederick Soryu थे, वो एक फ्रांस के आर्टिस्ट थे और उन्होंने जो है चार प्रिंट की एक पेंटिंग तैयार की थी, उसमें उन्होंने चार प्रिंट अपने निकाले थे और वो जो है उसमें अपने सपने को, संसार जो है एक democratic हो, यानिकि लोगतंत्र हो वहा करना चाहते थे, what was the major change that occurred in the political and constitutional scenario due to the French Revolution in Europe, तो ये question number 13, तो देखिए what was the major change, कौन कौन से जो मुख्य बदलाव थे, वो हुए political and constitutional scenario में due to French Revolution in Europe, तो देखिए जो यूरोप में revolution चल रहा था, French Revolution जो चल रहा था, उस से कौन कौन से मुख्य चेंज देखने के लिए मिले, तो देखिए the major change that occurred in political and constitutional scenario due to the French Revolution in Europe was transfer or sovereignty from the monarchy to the body of French citizens, तो देखिए जो monarch form थी ना, यानि के राजा महराजाओं की जो सरकार थी, वो बदल गई थी और वो sovereignty में change, यानि के संप्रभुत्ता में change हो चुकी थी, तो ये main बदलाव देखने के लिए मिलता है, next question है आपका, what was the main aim of French revolutionaries, तो देखिए जो French revolutionaries थे, उनका मुख्य main aim क्या था, क्या उद्देश है था उनका, तो देखिए the main aim of French revolutionaries was to liberate the people of France and also the people of Europe from despotism and despotism means होता है, उस सरकार पर, जिस पर किसी का अंकुष नहीं था, निरंकुष गॉर्मेंट पर, and establish a nation state under common people's rule, और वो चाहते थे कि जितने भी common people हैं, वो उस पर rule करें, तो देखिए यहाँ पर उनका main aim था, इनका French revolutionaries का, कि वो लोगों को जो है, स्वतंतर कराएं, फ्रांस के ओट और वो पूरे यूरोप के लोगों को उस despotism से स्वतंतर कराना चाहते थे, और वो चाहते थे कि एक nation state बने, जिस पर common people rule कर सकें, what was the concept of the modern state, तो देखिए आधुनिक, आधुनिक राज्जी की क्या अवधारना थी, पुछा गया है कि जो आधुनिक राज्जे थे, उनकी क्या अवधारना थी, तो देखिए, एक केंद्री क्रत सकती ने पूरी तरह से एक छेतर पर अधिकार किया था, तो उनका concept यही था कि वो जो है, एक छेतर पर पूरी तरह से अधिकार करना चाहते थे, नेम दा पेंटिंग प्रिपेर्ड बाई फैडरिक सोरियो इन 1848, तो देखिया हमें उस पेंटिंग का नाम बताना है, important question है, इन 1848 फैडरिक सोरियो प्रिपेर्ड दा पेंटिंग, तो यहाँ पर नाम दिया गया है, और नाम दिया गया है, तो यह जो पेंटिंग थी, यह 1848 में फैडरिक सोरियो के द्वारा तियार की गई थी, what was the significance of the Treaty of Constantinople in Greek history, तो देखिये, जो एक treaty थी, एक संधी थी, Constantinople, उसका क्या significance था, उसका क्या महत्व था, तो देखिये, the Treaty of Constantinople recognized Greece as an independent nation, तो देखिये, जो यहाँ पर treaty थी, यह जो संधी थी, Constantinople की संधी ने, ग्रीक को एक स्वतंतर राष्ट के रूप में मानने था, दी थी, what does national state means, तो देखिये, पूछा गया है, national state का मतलब क्या है, इतनी देर से हम national state, national state पढ़ते चले आ रहे हैं, तो देखिये, a national state was the one in which the majority of its citizen and not only its ruler, तो देखिये, majority किस की हो, citizen की हो, केवल उनके ruler की नहीं हो, come to develop a sense, common identity and share history or descendant, तो देखिये, हम इस तरह से कह सकते हैं कि, एक राष्ट राज्य वह होता है, या वह था, उस समय के अगर बात करें, जिसमें अधिकांस जो नागरिक होते हैं, जाद़त तर जो नागरिक होते हैं, नय केवल उसके सासक कि बात की जारी है, जो अधिकांस नागरिक है उनकी बात की जारी है उनकी एक सामान्य पहचान हो उनका एक ही इतिहास हो और जो उनका वन्स है ना उसकी भावना वो विक्सित करने के लिए आते हैं यानि कि नेशन इस्टेट का मतलब है लोग जो है एक जुट होना चाहते हैं तो देखें यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है एबसोल्यूटिस्ट इसका हमें मीनिंग बताना है तो सबसे पहले अगर एक ही वर्ड की बात करें एबसोल्यूटिस्ट इसका मतलब होता है निरंकुष जिस पर कोई भी नियंतरन ना हो जिस पर कोई भी अंकुष ना हो तो द उपर कोई भी अंकुष नहीं है ये बिना सोचे समझे जैसे भी काम करें लेकिन इनने कोई बोलने वाला नहीं है A form of monarchial government that was centralized, तो एक monarchial form यानि के एक राजा महाराजाओं की government जो की centralized हो A form of government that is repressive, repressive means होता है दूसरों को दबाने वाला, तो देखिए एक ऐसी government जो दूसरों को दबाती हो तो हमने जाना कि absolutist क्या होता है एक ऐसी government जिसके ओपर कोई भी अंकुष नहीं हो, जो की centralized हो और monarchial form भी हो यानि के राजा महाराजाओं की हो government और एक ऐसी government जो दूसरे लोगों को गर्दमन करी Next question है, when did industrialization begin in England and other part of Europe तो देखिए industrialization यानि के उद्धोगी करण कब शुडू होता है इंगलेंड में और यूरोप के दूसरे parts में तो देखिए industrialization begin in England in the second half of 18th century तो ये बिगन होता है second half of 18th century में but in France and other part of German state it occurred only during the 19th century तो देखिए इंगलेंड में पहले शुरू हो जाता है जबकि जर्मन में और फ्रांस के कुछ parts में ये बाद में शुरू होता है in which year all men of 21 years have and above in France regardless to their wealth got the right to vote तो देखिए पहले क्या था starting में जिन लोगों के पास property होती थी और वो 21 years से अबब होते थे तो उन्हें ही vote का अधिकार था तो देखिए पूछा गया है कि कौन से year में ऐसा हुआ कि 21 years के अबब के जो man थे सभी को voting right मिल गया था तो देखिए वो year था आपका 1792 all men of 21 years and above in France got the right to vote तो देखिए यहाँ पर बता गया है कि France में 21 years से जो जितने भी अबब के man थे उन्हें 1972 में voting to right मिल गया था what was the meaning of the world liberalism, liberalism का meaning पूछा गया है और liberalism की अगर बात करें तो liberalism का meaning होता है उदारवाद, for the new middle class लेकिन पुछा गया है कि new middle class के लिए liberalism का meaning क्या है तो देखिए for the new middle class liberalism stood for freedom of the individual and equality of all before the law तो देखिए उनका मानना था कि liberalism क्या है freedom है ठीक है और किस के लिए हर किसी के लिए और उनका ये भी मानना था कि हर किसी के लिए जो law है वो एक समान हो politically अगर बात करें, राजनीतिक रूप से अगर बात करें, it emphasized the concept of government by constant तो देखिए राजनीतिक रूप से सहमती से सरकार बनाने पर जौर दिया जाता था देखिए पूरे का meaning हम देखते हैं तो देखिए liberalism क्या था, middle class के लिए ये freedom को stand करता था और ये इसमें मानना था कि जो law है वो सभी के लिए equal हो, individual के लिए भी और अगर राजनीतिक रूप की बात करें, तो यहाँ पर कहा गया है कि राजनीतिक रूप में सहमती से सरकार बनाने पर जौर दिया गया इसमें आगे देखते हैं, who hosted the congress at Vienna in 1815, किसने host की थी, ये जो संधी थी, ये संधी नहीं थी, खीक है, तो देखिए, who hosted the congress at Vienna in 1815, तो देखिए, the congress at Vienna in 1815, was hosted by the Austrian Chancellor Duke Metternich, important है, ये कह बहुत ही जदा important है, तो देखिए, ये जो, ये host किया गया था, Austrian, Austrian Chancellor Duke Metternich के द्वारा, long question, short question में भी पुझा जा सकता है, सभी detail है, which countries met at treaty of Vienna, तो कौन सी countries थी, जो की treaty of Vienna, यानि कि Vienna में मिली, संधी करने के लिए, तो देखिए, in 1815, representative of European power, तो देखिए, European power थे, European power किसे कहा गया है, बेटेन को, रसिया को, प्रूसिया को, और अस्ट्रिया को कहा गया है, इन चारों को कहा गया है, क्यों कहा गया है, क्योंकि इन्होंने मिलकर, निपोलियन को defeat किया था, निपोलियन को हराया था, met at Vienna, ये सब Vienna में मिले, to draw up a settlement for Europe, Europe के settlement के लिए, ठीक है, तो यहां पर यह जो इंपोटेंट डेट है, who was Otto von Bismarck, Otto von Bismarck कौन था, Otto von Bismarck was the true architect of Germany, तो देखिए, Otto von Bismarck एक true architect था, जर्मनी का, उसे ही कहा जाता है कि इसने ही जर्मनी को architect किया था, who played an important role in the unification of country, इसने बहात ही महत्पूर भूमी का निभाई थी, कंट्री को unification करने के लिए, he is known for the policy of blood and iron, और इसे policy blood of iron के लिए भी जाना जाता था, important है, याद रखेंगे, किसको जाना जाता था, Otto von Bismarck को जाना जाता था, किसका आर्किटेक्टी ने कहा गया था, जर्मन कंट्री का, आर्किटेक्टी ने कहा गया था, मुख्य रूप से इन्होंने निभाई थी, what is a nation state, ये question हम पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी definition different है, पढ़ते हैं, तो राष्ट राज्य क्या है, ने कि राष्ट राज्य क्या है, ने कि राष्ट राज्य क्या है, ने शने स्टेट इस वन ओफ इन विच्ट अफ इन विच्ट अ human identity की sense को विक्षित करने के लिए, and share history and descendant, तो हम इस तरह से कह सकती हैं कि राष्ट राज्य वह हैं, जिसमें अधिकांस नागरी के एक समान पहचान और एक इतिहास या वन्स की भावना को विक्षित करने के लिए आती हैं, या आये थे, ठीक्या, आगे देखते हैं, विच्टू, underground societies were formed, तो देखें, कौन सी दो underground societies बनाई गई थी, गोजप्य मजीनी के द्वारा, important है, very important है, तो देखें, यंग इटली in मर्सलीज, और यंग यूरॉप इन बैं, तो ये बनाई गई थी, गोजप्य मजीनी के द्वारा, ठीक है, Name the three revolutionaries of Italy, who led the unification of the country, तो देखें, तीन revolutionaries के नाम बताने हैं, इटली के, जिन्होंने unification किया country का, एक साथ जोड़ा हुने एक रास्ट में चेंज किया, तो देखें, सबसे पहले तो important है, गोजप्य मजीनी बताया गया है, फिर है, Count Camelo, D. Cover, और आगे आपके, गोजप्य गैरबालडी, तो देखें, गोजप्य गैरबालडी, Count Camelo, D. Cover, और गोजप्य मजीनी, ये तीनों थे, तो देखें, लिब्रल नेशनलिस्ट कौन थे, विच टू अंडर्गाउंड सोसाइटीज वर फॉर्मड बाई गोजप्य मजीनी, तो गोजप्य मजीनी के दौरा कौन सी दो अंडर्गाउंड सोसाइटीज बनाई गई थी, यंग इटली इन मर्सलीज और यंग यूरोप इन बैग, तो देखें, ये दो जो है सोसाइटीज बनाई गई थी, गोजप्य मजीनी के दौरा, तो देखें, इटली के तीन रेवलुशनरीज के करांतिकारियों के नाम बताने हैं, जिसने कंट्री को यूनिफाई करने का काम किया, तो यहाँ पर देखें, एक का नाम है गोजप्य मजीनी, दूसरे का नाम है काउंट कैमिलो डी कैवर और गोजप्य गैरी बार्डी, तो देखें, गोजप्य गैरी बार्डी ये भी इंपोटेंट नाम है, तो ये तीन रेवलुशनरीज थे जिन्होंने इटली का यूनिफ करने का काम किया था, फूबर लिबरल नेशनलिस्ट, तो लिबरल नेशनलिस्ट कौन थे, यानि कि उदार राष्ट्रवाधी कौन थे, तो दे लिबरल नेशनलिस्ट बिलॉंग तूद अजूकेटड मिडल क्लास इले, अमंग हूम वर प्रोफेसर्स, स्कूल टीचर्स, क् कौर्मर्टियल मिडल क्लास वित कैने चुलोफेशर धिफेân सब्सक्राइब को मेंब्र अफ दफ नरा को पिआखे पांतो प्रृइसर द पेरा मिडलोफे लो प्रशनीसमेंश्योस व्लोफे एप yes जर्मनी को यूनिफाइं करने में कौन इंपोर्टेंट रॉल प्ले करता है किसने किया इंपोर्टेंट रॉल प्ले तो देखें इंपोर्टेंट नाम है ये भी ओटो वोन बिसमार्क प्ले दा की रोल इन यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी जर्मनी को यूनिफाइं करने में ओट वन बिसमार्क ने इंपोटेंट रोल प्ले किया था आगे कोशन पूछा गया है नेम दा आर्टिस्ट हू पेंटिड दा मोनुमेंटल वर्क दा प्रो क्लेमेशन ओफ जर्मन एंपायर इंदा होल आफ मीरर एट वर्सली तो यह तो नाम दिया गया है जगह का तो पूछा गया है कि उस आर्टिस्ट का नाम बता रहा है जिसने वॉनुमेंटल वर्क किया था और गोसित कर दिया था जर्मन को एक एंपायर के रूप में तो दीखे इनदिपैंडेंट नेशन तो देखिये हमें उस ट्रीटी के बारे में बताना है उस संधी के बारे में बताना है जो 1832 में हुई थी और उसने जो है ग्रीज को एक इंडिपैंडेंट नेशन घोशित कर दिया था तो देखिए Treaty of 1832 ये तो हम पढ़ चुके हैं Constantinople Treaty वो थी एक Constantinople Treaty आगे पढ़ते हैं identify the place where the Frankfurt Parliament was convinced in 1848 तो देखिए हमें बताना है उस जगह के बारे में जहाँ पर Frankfurt Parliament जो है तो वहाँ पर जगह का नाम है Church of Saint Paul हमने पढ़ा था ना कि Church of Saint Paul में सभी लोगी खटा हुए थे लेकिन वोटों को जो है जो वोमेंस वहाँ पर खड़ी वोमें वहाँ पर खड़ी हुई थी उन्हें जो है बस देखने का है जब विजिटर वहाँ पर खड़े हुई थी आगे बढ़ते हैं what was romanticism during the age of revolution तो देखे रोमेंटिस्म क्या है ठीक है रेवल्यूशन के दोरान यह जो वर्ड यूज हुआ और यह क्या है तो देखे रोमेंटिस्म वास दा कल्च्रल मूमेंट यह संस्क्रितिक यह संस्क्रितिक आंदोलन है विच्च साउट टू डवलप क्या विक्सित की आजाए राष्ट वात की भावना विक्सित की जाए ठीक है तो रोमेंटिस्म के बारे में जाना था हमने कि यहाँ पर जो culture है अपना वो दिखाया जाता है उसके माध्यम से लोगों के बीच भावना विक्षित की जाती है poetry, लोक गीत, dance इन सब के माध्यम से लोगों को audience को जो है message दिया जाता है कि किस तरह से हमें अपने राष्ट की मांग रखनी है ठीक है तो यही है अपका romantic आगे पढ़ते हैं who supported nationalist of Greek in their independence war तो देखे जितने भी ग्रीक में यह जो independence के लिए वार चल रहा था तो उन nationalist को कौन support कर रहा था तो nationalist in Greece got support from the Greek leaving in exile तो exile आपको बता चुकी हूं है जिनको देश के बाहर निकाल दिया जाता है ठीक है तो वो लोग जो देश से निकल कर बाहर रह रहे थे वो लेकिन वो Greek के ही थे आगे देखिए and also from many West European और बहुत से West European से भी उन्हें support मिल रहा था who had sympathies for innocent Greek culture जिने जो है सहानुभूती थी जो पुराना innocent Greek culture था उससे वो सहानुभूती करते थे तो ये दो लोग जो है Greek war, independence war जो चल रहा था उसमें support कर रहे थे कौन-कौन कर रहे थे तो देखिए Greek living in exile और many West Europeans who has been called the hero of two world किसको hero of two world कहा गया था तो देखिए गोजपी मैंने भी उपर ही बताया था आपको important है Gary Bardi has been called the hero of two world तो देखिए गोजपी Gary Bardi को hero of two world कहा गया था what was the result of the act of union 17-7 तो देखिए ये जो क्या result हुआ act of union 17-7 का क्या result हुआ तो देखिए अलग से एक nation बना था जिसका नाम था United Kingdom of Great Britain was the result of the act of union 17-7 आगे परते हैं what is an algorithm is state any one example to clarify the same तो देखिए अलगरी when an abstract idea for intense greed, envy, freedom, liberty is expressed through a person or a thing it is symbolic तो देखिए मैं अगर अपने शब्दों में कहूं इसको कोई भी abstract idea जैसे की greed है लालच है, इर्शिया है, स्वतन्तरता है और liberty है इसको express करने के लिए अगर मैं एक ideal बता दूँ एक person के रूप में एक ideal बता दूँ तो ये जिस चीज को symbolize करता है ये एक चिन होता है ठीक है, जैसे की Statue of Liberty हम अपने देश की बात करें जैसे की भारत माता है ठीक है, एक person बता दिया तो वो क्या है, वो क्या कर रहा है कि वो एक abstract idea दे रहा है greed, freedom, इन सब का ठीक है, तो यही बात बताई गई है तो क्या, यहाँ पर कुछ examples दिये गए है जैसे Statue of Liberty है Marin है और Germania है ये सब ही examples है अब देखें, in 18th century political clubs become an important rally point for people who wish to discuss government policy and plan their own forms of action of them which club was most successful तो देखें, 18th century में क्या हुआ बहुत सारे political clubs बनकर सामने आए थे तो वो उनका क्या काम था वो rally point बन गए थे यानि कि लोग जो है इखटा होते थे government के बारे में discuss करते थे उनकी policy के बारे में discuss करते थे और जो है उनके action के बारे में वो discuss करते थे तो देखें ये एक club था ठीक है तो ये political club थे तो पूछा जा रहा है इन में से कौन सा club सबसे ज़्यादा successful था तो देखें वो club है हमारा jacobian club jacobian club जो था वो सबसे ज़्यादा successful रहा था under whom various states of Italy were ruled तो देखें किसके अंडर जो है इटली के बहुत सारे states जो है किसके अंडर में थे कौन वहाँ पर रूल करता था mansion the line is who ruled इटली तो हमें बताना है कि कौन रूल कर रहा था उस समय इटली में तो देखें the north was under austrian habsburg तो देखें अगर हम बात करें note की तो वहाँ पर कौन rule कर रहा था austrian habsburg और यहाँ पर अगर हम center की बात करें तो वहाँ पर ruled किया जा रहा था pop के द्वारा और अगर southern reason की बात करें तो वहाँ पर था आपका bourbon kings of Spain ठीक है तो यह सब महाँ पर rule कर रहे थे in which event of history we observe the clear expression of nationalism तो देखें इतिहास की किस घटना में राष्टबाद की अभिव्यक्ति जो है पस्ट रूप से दिखाई देती थी तो देखें in the french revolution क्योंकि french revolution most important है और वहीं से जारी चीजों की शुरुवात हुई थी तो देखें in the french revolution in 1789 we observe the clear expression of nationalism तो देखें उदारवाद की जो भावना है वो बिल्कुल clear कब हुई थी french revolution के दुआरा के दोरान वो कब था कब हुआ 1789 में आगे पढ़ती है name the balkan countries balkan countries के नाम याँ पर हमें बताने है the balkan nation comprises the Romania Bulgaria Albania Greece Macedonia Carotia Bosnia हर्जे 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 नोविया सौरी सैलोवेनिया साइबेरिया एंड मोन्टेन नेग्रो विच वर इन हैबिटेटेटेड मोस्ली बाइ स्लैप तो दिखें यहाँ पर यह सभी कंट्रीज थे जो balkan कंट्रीज के अंदर आते थे फू वाज दा फर्स्ट प्राइमिनेस्टर आफ इटली इटली के पहले प्राइमिनेस्टर कौन थे तो यह थे आपके काउंट कैमिलो डी कैवर ठीक है कौन थे फर्स्ट प्राइमिनेस्टर प्रोफितली काउंट कैमिलो डी कैबर ये पहले परदान मत रिते हैं वू अस प्रोक्लेम्ड दा किंग ओफ यूनाइटिड इतली इन 1861 तो देखें 1861 में यूनाइटिड इतली का किंग किसे घोशित किया गया इन 1861, Victor Emmanuel, Victor Emmanuel second was proclaimed king of United Italy तो देखिए, Victor Emmanuel second को घोशित कर दिया गया था United Italy का king, कब 1861 में What was the, यह हम पढ़ चुके हैं पिर से repeat हो रहा है चलो पढ़ लेते हैं वार्ट वास दा एल्गोरी ओफ जर्मनी यहां पर कुछ अलग दिया गया है तो एल्गोरी ओफ जर्मनी क्या था जर्मेनिया बिकम एल्गोरी ओफ दा जर्मन नेशन तो जर्मेनिया जो है जैसे कि मैंने अभी बताया था एक स्टैचू जैसे कि हम भारत माता है स्टैचू ओ liberty है तो ऐसी जर्मेनिया है तो जर्मेनिया फिकम ए एलगोरी of the German nation in visual representation जर्मेनिया विर्स अक्राउन of oak leaves तो देखे उसमें दिखाया गया था कि जो जर्मेनिया है उसने जो oak tree होता है उसकी leaves का crown पहना हुआ है ताज पहना हुआ है as the German Oak stand for heroism क्योंकि जो German Oak है वो क्या प्रदर्शित करता है क्या stand करता है वो heroism को stand करता है तो दिखे में कॉंट्रिविशन क्या रहा जो France Revolution चला था संसार के लिए उसका क्या में कॉंट्रिविशन था The main contribution of France Revolution to the world is The transfer of sovereignty from the monarchy to the body of France citizens तो देखे सिंपल सी अगर छोटी सी बात करें तो जो monarchy form थी ना वो खतम हो गई थी और संप्रभुत्ता आ गई थी Who was proclaimed the king of united Italy in I think repeat हो रहा है फिर भी पढ़ लेते हैं Who was proclaimed the king of united Italy in 1861 तो किसे घोशित कर दिया गया था United Italy का king तो दिखे वो थे Victor Emmanuel second ठीक है पढ़ चुके हैं ये तो कौन थे Victor Emmanuel second और कब हुए 1861 में तो इस तरह से आपके सब ही question answer होती है complete I hope बहुत अच्छ से आपको समझ में आ गए होंगे अगर आपकी फिर भी कोई query है तो आप comment section में लिख सकते हैं वीडियो अगर अच्छी लगी है तो एक लाइक जरूर करें चैनल पर अगर आप पहली बारा हैं तो चैनल को subscribe करें मिलते हैं अपने next topic में तब तक के लिए के बाबाई एंड टेक केर